मेरे साथ है राजिस्थान कॉंगरस के प्रभारी सुख जिंदर सिंग् रंधावा जो मतगनळा से ठीक पहले जैपुर आ गए है किन उमीदों के साथ आए है और किन तयारियों के साथ आए है रंधावस से पूछते हैं सबसे पहले तो क्या उमीदे हैं, कितनी सीटों पर कॉंग्रेस को भरोसा है कि वो जीतने जाएंगा? देकि मैं तो पहले दिन से जब मैं आया था, तो उस दिन भी मैंने का था कि कांगर्स जीते गी एक सल पहले मैं आया था, और सबसे पहले मेरा काम था कि जहां और्गनेजेशन को खड़ा करना, हूँ मैंने कर दी या, उनको मंडल राधेक्ष, वहां तक काम ने बना दी है, ज कांगर्स के वर्कर में एक जोश पैदा हो गया कि हमें काम करना है तो उसके बाद जो जोजनाएं थी उनके लिए खूब परचार परसार और इंप्लिमेंट भी हुआ जी कि लोगों को एक अच्छा स्याशन चाहिए परचाशन चाहिए वो हमारी कांगर्स कव्मेंट ने दिय गया और कहीं भी जुमलेबाजी जो जूट नहीं बोला गया जो कहा वो किया जो कहेंगे वो करेंगे तो इसी के उपर हमने एलेक्शन लड़ी है तो अब उमीद क्या है कुछी घंटों में साफ हो जाएगा और हम गवर्मेंट जो है रफीट करेंगे और हमारी ज़ते बीजेपी सरकार बनाती नज़र आ रही है लागि कॉंग्रेस जादा पीछे नहीं है एक्जिट पोल के इन आकड़ों पर आप क्या देखिए एक्जिट पोल कई बार आंकड़े कोई और निकलते है तो तो थोड़ा बहुता आप भी तो इतने नहीं है कि बिल्कुल बिल्कुल हमारा जो है हम बहुमत लेकर जाएंगे और हमारी गौर्मिन जो है बढ़ेंगे अगर कुछ सीटों की कमी रह गई सर निर्दलियों को साथ लेना पड़ा छोटी पार्टियों को साथ लेना पड़ा उसके लिए क्या रननी ती बिल्कुल वो करेंगे उनको भी हम करेंगे जो हमारे साथ हमारी पार्टी की आडियलोजी को मानते हैं करते हैं उनको हम करेंगे पर वो ऐसा काम नहीं करेंगे जैसा बीजेपी खरीदो फरोकत वड़ा करती है कि मले बड़ी सरकार को तो वो कभी नहीं होगा और राजस्तानी कभी भी वो बरदाश्ट नहीं करते हैं. संपर्क शुरू कर दिया है कि आप लोगों ने? संपर्क तो पहले दें सी कर देते हैं. हाँ, ऐसा जरूर है कि हम से भी गलती हुई है. कोई टिकेट्स जो हैं, वो हम ठीक नहीं बांड सकें. मैं बड़ा एक सादमी हूँ, कि जो नहीं बात हुई, वो मैं कह रहता हूँ कि हम से गलती हुई है. क्या गलती है? कई टिकेट्स जो हैं, उनके जो डिजर्व करते थे, उनको जूद को देना है, किसको देना, कैसे करना है? वह थोड़ी बहुत, कोई पांच साथ सीटों पर इंबेलेंच काम हुआ. अदरवाई तो आपने देखा हमारा बिलको ठीक था. तो लगता है, उन पांच साथ सीटों पर जो आप कहे रहे हैं, टिकेट बाटने में थोड़ी गलती हुई, उसका दुष्पर हैं? वह नहीं कहता है, पर मैं वह कहता हूँ कि जिन लोगों को नहीं मिली, उन्होंने भी बहुत कांगर्स केल यह काम किया था. तो यह वाने कि निर्दलियों से चोटी पार्टियों से संपर्क में हैं? जिनको हमने टिकेट दी हैं, वो टक्साली कांगर्सी हैं और वो एक एसेड है हमारे लिए, तो उनको अगर उनके उपर हमारा भ्रोसा नहीं रहेगा तो किसके उपर है? तो इसका मतलब यह नहीं है कि हम उसको लेकर भाग जाएंगे, उसको कहां ले जाएंगे, यार वो हमारे ओनरेबल MLA बन कर आएंगे, लोगों को दिल में होता है कि मेरा MLA बना है, मैं खूब नारे लगाऊँ, जलूस की शकल में जाऊँ, वो सब को करके… कोई तोड़ फोड़ का कोई डर नहीं है? करेंगे, वो डिसाइड करेंगे, और आपके, हाँ, बिलकुल यह कि हमारी पार्टी में कभी उपर से हुकम नहीं आता? आप ने देखा है कि यहां अलेक्शन कांग्र्स वरसीज मुदी हुई है. वे कंग्र्स वरसीज बी जे पी नहीं, तो हमारी पार्टी जो है, डिमोक् आखरी में अगर इजाज़त दें चुकि आपने कहा है क्या किसी प्रकार की नर्वसनेस है कुछ सीटों को ले करके आजसा आपने खुद का टिकेट डिस्ट्रिबूशन में कुछ कमी रहे हैं मैंने वो नर्वस नहीं। मैंने क्या कि लोग डिसर्व भी करते थे, मैरे मन्में है कि उनको वो डिसर्व करते थे उनको इन्होर कि शिली कुद नहों करता रएक का था? वो मेरे क्याने का मतलब था आकड़ा बताना चाहेंगे? आकड़ा हम गवर्मेंट बढ़ाएंगे मेरी दिखी आप आपका एक चैनल जो कम बता रहा है बाकी जो चैनल है वहीं पर यह हम खड़े है तीन अंकों में होंगे? तो कॉंगर्स को भरोसा है कि एक बार फिर सरकार रिपीट होगी देखना यही है कि यह भरोसा रंग लाता है या नहीं क्यामरा पसुन प्रविंदिक्षित के साथ जैनेंद्रे बीपी न्यूज जैपूर